क्या हुआ मन में कुछ इमोसन जागा जी हा वैसे यह जो आईस क्रिम का कब मेरे हाथ में है इसको देख के तो अच्छो ऑच्छो की इमोशनज जाग सकते हैं इस गर्मी में छनी छन्दी आइस क्रीम और यह सर्फ आइस्क्रीम थोड़ी है इसमें तो केक का स्वाद भी है यहां केक मज़ा ले रहे हूं क्या वात है रसोई सेका एक शांदर एपिसोड आइस्क्रीम स्पेशल में से सुनुदा मिंगलानी जी के साथ आए वेलकम करते हैं सुनीता जी का और वैसे मैं थैंक्स लेदूंगी बहुत अच्छी आइस्क्रीम बनाई है उन्होंने यह हम सब सीखते है लेकिन पहले उनका वेलकम करते हैं अलो सुनीता जी हाई विर्टिका अग्या वाद है आस्था बढ़ी अच्छी लग रहे हैं तारीश लेकर दिवड़ी अच्छी आइस्क्रीम सीखनी है फिर मुझे खानी है चीता लेती हूं निग्रा के मैं अप अच्छी लग रहे हो औ आज हमारा रश्वी सीका आइस्क्रीम स्पेशल एपीस होज है आपके साथ पैसे तो देखो बहुत पारे तरीके हैं आइस्क्रीम को भरे बनाने के बहुत सरे फ्लेवर्स हम दवलब कर सकते हैं लेकिन कुछ ऐसे जो कॉमनली हम लोग बना से कर सबको अच्छे लगे जी त केक टिन लिया है और समय फॉय लगा अच्छा केक जो आप घर में बनाती है कोई भी केक लेले इसी साइस का अच्छा इसे हमने लगा लिया तो यह जो केक आपने बनाया स्नीता जी यह सिंपली चॉकलेट टेस्ट अपन दवलब लिग लेकिन हम अगर चॉकलेट टेस्ट प और यह बैनिला इस्क्रीम है इसकी हम टॉपिंग कर देए और इसके लिए भी है कि आइस्क्रीम है थोड़ी सी मैल्च रनी चाहिए हम बसाइजी लिए इसको हाइल कर सके एक्दम टाइट रहे गया इसक्रीम तो इजीली इस पेस्प्रेट नी हो पाएगे तो जो नॉमल ट हम यह सेकंड लिए लगा देंगी चीक है और जो केक आपने लिया इसके आपनी इवनी इस्लाइस एक्दम सब्सक्रीम में अच्छे से बिलकुल एक जो स्लाइस की भी आपनी जो रखा है मैजरमेंट वो भी एक्वल है और यह हम बना रहे हैं ब्लैक फारेस आइस्क्रीम के और इसके उपर हम लगा देंगे यह थर्टीस तोके और यह टॉप पाला पीस आपने उपर रख दिया जाए इसे आप फॉइंसे कवर कर देंगे और फ्रीजर में रख देंगे इसे किती देर तक रखना है फीजर में कम से कम 4-5 खंटे फ्रीजर में रहना चाहिए ओवर न वह तुर्टी को युमितना तो हो बिल्कुकि आइसक्रीम भी वापस है जो लेर्स हमने केकी सेट किये वह बहुत अच्छी से एक अच्छी से तुम के लातीं आती हूं इसे रख कर हाती हूं जीक तो वह तो प्रतिकर रख कर आच्छी का अच्छी कह शाग साई ठीक है सुनीटा जी तो यह वो है जो आपने पहले से इसको सेट के बढ़ता है तो जो जो कॉम्बिनेशन आया है वो भी वाइच और एक्तम डार्क चॉकलेट कलर जो होता है वो जी हाँ आइस्ट्रीम केक है तो इसके बढ़ डेकोरेशन तो करना बनता है जी नेपस वेप्ट क्रीम है इससे हम आइसिंग कर लेंगे है आइस बूस्ती जो केक आपने बनाया है वो छोक्ते टेस्ट का बनाया है इसतरी केक बनाना रसोई से में हम लोग बहुत बार सिखा चुके है उसे चोटे चुछे केक इसमें इभी कर सकते है चोटे मोल्ल्स आते हैं सुनीता जी तो अलग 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 इंडिवीजू टीसे अगर अपने को आपका से तयार करने हैं, तो वह भी तयार करके फिर्ज में रख सकते हैं तो भाँद अच्छ लगेंगे और दिखे जिस तरीके से आप इसके आइसिंग कर रही है न तो इसको एकब ट्विस्ट दे रही है मतलब उसको जब नोजल से उसको उठा रही है तो एक शेप आटमेटिकली उसमें आ रहा है जी अब इस तरहे पूरा बना कर भी आप फ्रीजर भी रख सकते हैं और जब भी आपको सर्फ करने सर्फ करने आप इसके ऊपर थोड़ी सी चॉकलेट डालते हैं यह डाक चॉकलेट है और देखिए जो अकसर हम लोग बेकरी में इस तरह की चीज़े देखते हैं तो जिस्ट पिलर है जो कि घर में रहता ही हमारे पास चॉकलेट चोटा सा पीस है तो किस तरीके से इसके पर अरेंज कर रहे हैं देखिए कितना अच्छा रग रहा है और इसे वर्मी सिलीज आ हमनेगा तो माइक्रो के अंदर बन जाएगा और साथ में जिस तरीके से अपने इसको लुग दिया है तो ईसली घर में दे सकते हैं और नहीं बील जाएगा ज़से अब आप यह मेरे हाथ में लिद्व जाये ऑप यहाथ में घुग नहीं हों कैसा लग रहा है आप इसलीज के साथ सर्फ कर सकते हैं, सब के लिए अच्छा लागेगा और फट से नोट कर लीजे इस कारी कैप ब्लेक फॉरेस्ट आइस क्रीम केक बनाने के लिए हमें चाहिए तीन स्लाइस चॉकलेट केक, एक बोल वनीला आइस क्रीम, एक बोल विब्ट क्रीम, वन ब्रिक टाक चॉकलेट ब्लेक फॉरेस्ट आइस क्रीम केक बनाने के लिए सबसे पहले केक टिन में सिल्वर फॉयल प्लेस करके चॉकलेट केक स्लाइस को प्लेस करें अब वनीला आइस क्रीम से इसकी टॉपिंग करें उपर से केक स्लाइस प्लेस करके वनीला आइस क्रीम से टॉपिंग करें केक स्लाइस प्लेस करके सिल्वर फॉयल से कवर करें फ्रीजर में ओवरनाइट रख कर डी मोल्ड करें विप्ट क्रीम से इसके आइसिंग करके टाक चॉकलेट से गानुश करके सर्फ करें इतने अच्छा एस्क्रीम केक बनाना हमने सीका, बहुत सिंपल ना? अब सेकिंड भी बहुत आसान रेसिपी होगी, बहुत आसान से आइस्क्रीम है और वो होगी मैंगो जॉली, अथी लगती है ना? उसको आराम से स्टिक में पकड़ो और खाते रहो तो उसमें साथ में आम का टेस्ट भी आता रहेगा तो यह घर में सेम टेस्ट आएगा इसका और भी अच्छा और भी अच्छा चलिए ठीके फिरू करते है तो सबसे पहले हम लेंगे मैंगो पल करना इसमें डालना है यह मिल्क पाओडर मिल्क पाओडर गाएगा है जिसमें आदा बूल मैंगो पल पलिया और उससे वन फूर्थ कप हमने मिल्क पाओडर ले लिए ओके ठीक है यह वन इस्टो वन फोर्थ का प्रपोर्शन रहेगा है जिए ठीक है और देखिए उसका बहुत अच्छी से इसके अंदर इंवल्फ हो जाए है अब दीके आप इसको टेस्ट करके देख सकते हैं कि आपको चीनी डाली है यह नहीं है इसको बनाने के लिए आपने आम कौन सा चूस किया है अभी तुम्हे ने सफेदा ही किया है लेकिन आप कोई भी आम जो आपको अच्छा लगता है तुम्हें सफेदा तो बिल्कुल बहुत अच्छा है क्योंकि उसका थोसा थेस्ट खटा और मीठा दोनों आता है और उसमे लिए पॉइंट वाली बात है तो जो भी आम का टेस्ट आपको पसंद है वैसे तो पो रहे सकते हैं लेकिन सफेदा खटा मीठा होता है पल्पी होता है तो आपने जिसे थोड़सी अभी इसमें चीनी एट कर दो किसी भी चीनी किसी मेरे पास मैंगो डॉली के सांचे है इसमें हम भर देते हैं और आक्सर अनिता जब में देखा होगा कि मार्कित इतना डवलप हो गया है इन चीजों के साथ आइस क्रिम के इतने अच्छे सांचे इतनी अच्छी शेप के एक पुल्फी के हो आइसक्रीम के हो बहुत दिखने में संदर लगता ही है कि जब चीज घर में बनकर आती है तो अपने आप खूबसूरती के साथ आती है जी इस तरीके से अब कुछ भी नहीं करना इसके अंदर जी बच्चे भी बना सकने जी एक्जैक्टली ना महिंगो पल्प को कहीं पकाया है कुछ भी नहीं किया जस्ट उसके अंदर एक मिल्क पाउडर का टेस्ट हमने डवलब किया है तो इसको हमने साचो में फिल कर दिया है अब जिस सैटो ने रखना है ठीक है रखकर आती है जी तो पर्दिका जी आइस्क्रीम आई जम कर तयार है सुनिता जी यह जम चुकी है लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो उसको जबने में वही फोर से फाइफ आर्स तो लगी जाएंगा और अगर इसका बहुत अच्र जल चाहते है तो आई तिंग फुरी ओवर नाइट रगे तो आई तो आई तो आई तो आई अच्रीम है जो भी चीज आप सब्सक्राइब कर दो जाती है चलिए लाइए लेकिन हमारे ऐस्क्राइब चुकी है यह जिए ताइंक्यू तो देखे हम ने से तेस्ट डबलब किया है मैंगो का सेम तरीके से अप इस्ट्रोबैरी है की वी है सबका कर सकते हैं और इसमें जो में ट्विस्ट है वह है मिल्क पाउडर उससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और वाके में इस तरीकी की जो चीजें होते हैं बनाने में बहुत आसान होती है तो हम लोगो को लगतर कुछ भी तो नहीं चलो बनाई लेते हैं तो हम भी मिक्सिंग बोल में मैंगो पल्फ डालें अब इसमें मिल्क पाउडर डाल कर अच्छे से मिक्स कर लें पिसी चीनी डाल कर अच्छे से मिलाएं इसे मोल्ड में प्लेस करें ओवरनाइट फ्रीज में रखकर नेक्स टे सर्फ करें संदी षोटेमस है इस पेंजैंजे बहुत वियरईटि आने लगी है तो हमारा संदी कैसा होगा जानते हैं संदी अलगता है नारा गैसा है हमारा टूटी-फूटी सबसे पहले हम संदे ग्लासस में चौकलेट सॉस टालेंगे यह इस इंपली चौकलेट सॉस चौकलेट आती है मार्केट में अपने वह यूस कर रहे है जितनी पसंद है उतनी डाले है और हम बना रहे हैं आपे टूटी-फूटी संडेग चौकलेट सॉस से घमेई बहुत इजली बन जाता है सनिता जी घर में अगर बनाना चाहें तो कैसे बनाएं देखिए बहुत सारे तरीकों से बना सकते हैं सबसे सिंपल वाला बताओं सबसे सिंपल वाला है अगर आपके पास condensed milk है ओके तो पुपाउडर डाले तो अगर चौकलें समय है आपके पास तो कॉन फ्लार हमेशा घर में होता है दूर भी होता है को ड़ी होता है नियुक्त कर लें उस पोड़ा सब बट्र डाले उस तारीके से वह भी बहुत आसान तरीका ह चाले बात आई बात में ग्लास की गार्णिशिंग भी हो गई टूटी फूटी में जैली जरूरी है अच्छा फूट्स भी तो हम सबसे पहले दोनों ग्लास जैली डालते है चीक और अपनी पसंद के आप फूट्स डाल सकते है जैसे मैंने सेव डाला जैली जैसे आपने इस ट्रॉबरी फ्लेवर के लिए है तो यहां भी हम अपने अपने अपना टेस्ट चेंज कर सकते हैं या जैली में भी दो तीन तरह के जैली जूज कर सकते हैं यह क्या है या इसक्रेंग के बटर स्कॉच्छ हाजी कर दो कि फिरसी हम थोड़ा सा बनायना डालते हैं और यह कीवी थोड़ा से कीवी डालते हैं थोड़ा चैली और जैली बनाना भी बहुत आसान होता है जैली के रेडिमेट प्रकेट में इसले अविलेबल है उन पर डारेक्शन लिखे रहते हैं आप आराम से उनको बहुत जल्ड़ी खर में बना सकते हैं हमने यहा पर एक जैली का यूज के लेकिन आप मुल्टी कलर जैली मुल्टी सैंप यह वरिंट जैली शाते हैं उनका भी उसके हैं ट्रकों एन दालेते हैं थोडी सी विप्ट मैं सुए attainताजी विप्ट ही केम सिपर गानिश कर रही है कि आप नीन चाहई क्यों अब गूज कोशन ली है पिर अपनको ऐस में स्ट्रॉबर्य आइस क्रीम का विका यूÁ नहीं चाहते तो आप स्रॉबरी सॉस ले लिजे पाइनेबिल सॉस ले लिजे कुछ भी ले सकते हैं चलिए ठीक है तो इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बहुत थारे चेंजिस कर सकती है और ग्लास कितना सुंदर लग रहा है और बहुत अच्छी बात है पहले के अपने फूट्स और जैली का यूस करके टूटी-फूटी संड़े तयार किया है यह यह लिवर्टिका थांक्यू सो मच सुनिता जी थांक्यू देखो एक लास यह संदाज ने एक लास कुछ कुछ के रख लिया है तंदी है लो चलो हम भी जादा लालच नहीं करते हैं पाके में जैली का बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है इसके अंदर और साथ में सुनिताची जब ही चीज़े एक साथ असेंबल होती है तो उन सब चीजों का टेस्ट ही कुछ अलगटकी हो जाता है और इस तरह के ग्लासेस में आप इसा तयार करके फ्रिज में आप इन्हें साथ कड़े रख दीजिए और जब भी इचाओ इस तरह के के इंडिविजुल ग्लासेस सर्फ करिए नियुट करिए इसका रीक है तूटी फूटी संडे बनाने के लिए हमें चाहिए दो चमच चोकलेट सॉस एक चौथाई बोल जैली चार चमच एपल पीसेस आधा बोल ब चौकेट सॉस डालें अब इसमें जैली डालकर सेप के पीसेस बटर स्कॉच आइसक्रीम बनाना पीसेस कीवी पीसेस जैली और स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम डालकर विब्ट क्रीम से कार्णिश करें चैली प्लेस करके इससे ठंदा ठंदा सर्फ करें प्रिदा जी थांक यू सो मच आइस्क्रीम जो आपने हमें बनाना सिखाया को आपने खोशिश यही करी कि जब यूर्स सीखे भी तो उन्हें ते क्लिकिंग लगे कि वह अपने ऐसे घर में बना सके पर हमारा मोटिव भी यही है तरह से इसके लिए समय ने कालने के लिए आप टेस्ट किया जाए अभी तो यह एक एपिसोड है कि नाइस्क्रीम के और भी बहुत से एपिसोड जोंगे आप सभी के साथ देखते रहिएगा और अपना ध्यान रखिएगा हाल फिलाल नोच करिये हमारा पता हमारा पता है रसोई से एटीवी फाइफ ऑबलिक 96A भवाने स अगले एक एपिसोड तक हम जारें और आएंगे ना ताइस्क्रीम को एक और एपिसोड लाएंगे बाबाई